हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास और स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है Knowledge In Hindi. और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे अगर आपके पास भी है एयरपॉड्स या एयरबड्स कुछ इस तरीके के हैं या कुछ इस तरीके के हैं तो ये चार्ज कैसे होते हैं, इसको चार्ज कैसे करते हैं, आइए आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं। तो सारे एयरपॉड या सारे एयरबड्स एक ही तरीके से चार्ज होते हैं, एक ही तरीके से काम करते हैं। यहाँ पर मैं आपको इसका तरीका समझा देता हूँ। तो यहाँ पे ये एक डब्बा है, ये भी एक तरह का पावर बैंक है। इसके नीचे की तरफ बैटरी है। तो यहाँ पे यहाँ पे भी चार्जर का ऑप्शन दे रखा है। यहाँ पे डब्बा चार्ज हो जाता है, यानी जो बॉक्स है एयरपॉड्स का ये चार्ज हो जाता है, यहाँ पे चार्जर के लिए दे रखा है। और इसके बाद यहाँ पे इसके अंदर जो एयरपॉड्स हैं वो चार्ज होते हैं। यहाँ पे कुछ पिन्स दी होती हैं, जैसे कि ये दो पिन है यहाँ पे, और यहाँ पे इसके नीचे भी दो पिन दे रखी हैं चार्ज होने के लिए। तो यहाँ पे हमारा एयरपॉड भी इससे चार्ज हो जाता है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपका जो ब्लूटूथ वाला बॉक्स है, यानी एयरपॉड का बॉक्स है, ये चार्ज होएगा। ये चार्ज होने के बाद इसके अंदर से जो दो पिन निकली हुई है या एक पिन निकली होगी, ये आपके एयरपॉड में टच होएगी यहाँ पे या नीचे की तरफ, तब जाके आपका जो एयरपॉड है वो चार्ज होएगा। तो शायद आपको समझ में आया होगा। अगर आपका ये चार्ज होने में दिक्कत हो रहा है तो आपको क्या करना है, आपको नीचे की तरफ यहाँ पे यहाँ पे नीचे की तरफ आपको यहाँ पे एक चार्जिंग के लिए पॉइंट दिखाई दे जाएगा, आपको इसमें चार्जिंग लगानी है। और यहाँ पे एक ख़ास बात मैं आपको बता दूँ, जैसे ही यहाँ पे आप एयरपॉड अपने इसके अंदर रखोगे और इसे बंद करोगे तो यहाँ पे इसमें लाइट जलने लग जाएगी, यानी आपका एयरपॉड चार्ज हो रहा है। तो यहाँ पे हमारा एयरपॉड जो है, मतलब यानी अंदर के जो दोनों ब्लूटूथ है वो दोनों चार्ज हो चुके हैं, इसलिए चार्ज नहीं हो रहे हैं। पर अगर आपके चार्ज नहीं होंगे तो यहाँ पे आपको इसे चार्जिंग पे लगाना है। यहाँ से कई ब्लूटूथ यहाँ पे दो तीन बार चार्ज करते हैं, यानी डब्बे से ही दो तीन बार चार्ज हो जाते हैं। और यहाँ पे आपको मेन इसका ही ध्यान रखना है, आपको इसको ही फुल चार्ज करना है। तो शायद आपको समझ में आया होगा। अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है तो कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।